कोटा से शिवपुरी मार्ग पर कई जगह पानी भरा हुआ है रोज हाथ से पर हाथ से हो रहे हैं डिभी भारती समाचार पर हाल ही में खबर प्रकाशित की गई इसके बावजुद भी प्रिशासन को कोई फर्क नहीं पड़ा और आज एक ट्रॉक जो धान की बोरियों से भरा हुआ था उसी जगह पर आके गड़े में पानी भरे हुए रास्ते में हाथ से का शिकार हुआ गनिमत रही उपर बैठे हुए आदमियों को हानी नहीं पहुंची हर जगह सड़क तूटी हुई है कई जगह पानी भरा हुआ है इस पर प्रिशासन का कोई ध्यान नहीं जनता का कहना है कि अगर जल से जल पानी की निकासी में रोड से नहीं की गई तो रास्ते को जाम लगा कर प्रदर्शन किया जाएगा देखते रहिए डीवी भारती समचार नजर हर खबर पर युई